बाई करना है तो आखिर क्या ऑप्शन है वो मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। बहुत सारे तरीके हैं, दो तीन चार तरीके हम लोग डिस्कस करेंगे। इसमें से जो पहला तरीका है वो सिर्फ उनके लिए है जो एज अ बिजनेस इसको देखते हैं, जो सिर्फ और सिर्फ पी टू पी में ही डील करना चाहते हैं, USDT ही बाई सेल करना चाहते हैं, उनके लिए है। बाकी के जो मेथड हैं वो जो लोग USDT बाई करके बाकी क्रिप्टो ट्रेड करते हैं उनके लिए हो सकता है। तो सबसे पहले ये वाला मेथड हम लोग बात करने वाले हैं और इसको कैसे करना है वो मैं एक एक करके आपको गाइड करने वाला हूँ। अगर बिनांस के पी टू पी पे आप आएँ तो आपको दिख जाएगा ये वाला इंटरफेस और यहाँ पे आपको फिएट में सेलेक्ट कर लेना है USD और पेमेंट में सेलेक्ट कर लेना है नेट टेलर। उसके बाद ये सारे जो मर्चेंट्स हैं यहाँ पे बैठे हुए जो डॉलर लेके आपको दे देते हैं USDT, वो दिख जाएंगे। ऐसे में अगर पहले कुछ मर्चेंट्स इनको देखें तो एवरेज प्राइस 1.035 का यहाँ पड़ रहा है, या फिर मैं यहाँ पे 1.04 का यहाँ पे ले लेता हूँ एवरेज और आपको पूरा का पूरा कैलकुलेशन करके दिखाने वाला हूँ। अगर 1.04 डॉलर का एक USDT ये देते हैं तो हमें 1000 USDT अगर लेना है तो पड़ जाएगा हमारा 1040 US डॉलर प्राइस। और इसको अगर आपको इंडियन रुपीज़ में करना है, हालांकि आप किसी भी कंट्री में रहते हैं, कोई भी रुपए के साथ करना चाहते हैं, किसी भी करेंसी के साथ आप कर सकते हैं अपने फिएट के साथ। मैं यहाँ पे एग्जांपल इंडियन रुपीज़ का दिखाने वाला हूँ। ये सही है या गलत है इसका मैं दावा यहाँ पे वीडियो में नहीं करता हूँ। आप हमेशा अपना रिसर्च करें और उसके बाद ही ऐसा डिसीजन लें। एक हज़ार चालीस तो one zero four zero U S D आपको पे करना है। इसके लिए अगर डॉलर की हम लोग कॉस्ट देखें अभी के टाइम पे तो 82 के आसपास चल रहा है एक डॉलर का प्राइस। तो ऐसे में अगर हम लोग कैलकुलेशन करते हैं हज़ार लेने के लिए हमें कितना चाहिए, तो हज़ार लेने के लिए 82,000 इंडियन रुपीज़ चाहिए। 40 के लिए कितना चाहिए, फिर 40 इंटू अगर हम लोग 82 करें तो ये बन जाता है टोटल 85,280 रुपीज़ पे करना पड़ेगा, तब जाके आपको 1040 डॉलर्स मिलेंगे। अब चले आए इस वेबसाइट पे जिसका नाम है नेट टेलर। ये भी वॉलेट टाइप ही है जहाँ पे मनी एक्सचेंज वगैरह होता है। यहाँ आने के बाद आप देखेंगे मनी इन, अगर आप मनी इन करें तो यहाँ चार्ज लग जाता है 2.5%। तो जब आप इसमें ये अमाउंट 85,280 ऐड करने जाते हैं तो इस पर 2.5% चार्ज लग, लग जाएगा और आपको एक्स्ट्रा और देना पड़ जाएगा 2,132। फिर ऐसा करने के बाद आपके वॉलेट में नेट टेलर के इतना पैसा दिखाने लगेगा, आ जाएगा, ऐड हो जाएगा। उसके बाद आपको कन्वर्ट कर लेना है इसको डॉलर में और उसके लिए अप्रॉक्स 4% का यहाँ पे ये चार्ज लेते हैं इस अमाउंट पे जो आप कन्वर्ट कर रहे हैं। तो चौंतीस सौ दो रुपये आपको एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे और उसके बाद आपके वॉलेट में आ जाएंगे 1040 यूएस डॉलर। ये होने के बाद आप जो भी व्यक्ति यहाँ पे आपको दिख रहा है मर्चेंट, इनके साथ अगर आप डील करते हैं तो इनका जो नेट टेलर का अकाउंट है उसमें आपको ट्रांसफ़र करने होंगे। जैसे आप नॉर्मल पी टू पी करते हैं, अपने नेट टेलर से, रजिस्टर्ड नेट टेलर से इनको ट्रांसफ़र करने होंगे और उसके बाद ये आपको दे देंगे USDT।
ऐसा करने पे आपको कोई चार्ज नहीं है यहाँ पे, क्योंकि नेट टेलर से दूसरे नेट टेलर में भेजने में कोई चार्ज नहीं होना चाहिए। हालांकि आपको करना क्या है, इसको पहले बहुत ही छोटे अमाउंट से चेक करना है कि क्या ये टेक्निक वर्क करता है या नहीं, उसके बाद ही डिसीजन लेना है। टोटल यहाँ पे आपके खर्चे आ जाएंगे 90,814 जब आप इसको कैलकुलेट करेंगे, और इसके अगेंस्ट आपको मिल जाएगा 1040 डॉलर यूएस डॉलर। लेकिन USDT की अगर हम बात करें तो आपको मिलेगा सिर्फ 1000 USDT इसके बदले में। इस 1000 USDT को अगर अभी के टाइम पे मार्केट के रेट पे आप सेल करें तो अगर आप चलें बिनांस पे ही देखें INR में क्या रेट चल रहा है, तो आपको दिखेगा 93, 94, 95, 97 तक अभी के टाइम पे यहाँ चल रहा है USDT का प्राइस। और ऐसे में आपको 90,800 के आसपास खर्च लगा है। अगर आप 93, 94 में बेचते हैं तो आपको बड़े आराम से यहाँ 2-3 हज़ार रुपये का प्रॉफिट बन जाता है। अगर एक ट्रिप लेते हैं, एक ट्रेड लेते हैं तो दो ट्रेड लेते हैं अप्रॉक्स, अगर आपको 2,500-3 हज़ार का भी आप प्रॉफिट मान के चलते हैं इन अ डे, तो आपको बन जाएंगे महीने के यहाँ पे बड़े आराम से 90,000। ये सिर्फ मेरा रफ कैलकुलेशन है, हालांकि आप हमेशा पहले आप खुद रिसर्च करें, इसको देखें छोटा मोटा अमाउंट से ये काम करता है या नहीं, उसके बाद ही आप इसको बाकी का जो भी अमाउंट है वो डालने का सोचें। डिसीजन हालांकि कंप्लीटली आपका होना चाहिए। बात करते हैं पेमेंट। यहाँ पे अगर मैं सेलेक्ट करूँ, एक और पेमेंट है ARTM करके, और यहाँ पे आपको रिलेटिवली थोड़े सस्ते USDT मिलेंगे। यहाँ 1.07 US dollar में आपको मिल जाएंगे USDT। तो अगर 1000 की कैलकुलेशन करें तो सिर्फ 1007 USD में मिल जाएंगे आपको यहाँ पे 1000 USDT। ये भी एक टेक्निक है, लोग यूज़ करते हैं, लेकिन आपको नेट टेलर का जो टेक्निक है यहाँ पे ट्रांसफ़र वगैरह में बहुत सिंपल वे है। हालांकि ए I T में, ARTM में आपको पैसे ऐड करने के लिए थोड़े से डिफरेंट टेक्निक है जो कि मैं अगले वीडियो में बताने वाला हूँ। तो ये रह गया हमारा पहला मेथड। दूसरा मेथड है, जो भी ट्रेडर्स हैं जो छोटे मोटे ट्रेड लेते हैं, अगर आप चले आए कू कॉइन एक्सचेंज पे देख सकते हैं, यहाँ पे एक मर्चेंट है जिनके पास बहुत कम, अभी के टाइम पे वीडियो बनाने के पहले इनके पास 13 USDT या 14 के आसपास में था, और यहाँ 89 में ही ये बेच रहे हैं। रीज़न क्या होता है, बहुत लोग ट्रेड करते हैं एवरी डे और जो भी उनका 7 8 10 डॉलर का प्रॉफिट होता है वो चाहते हैं थोड़े सस्ते, सपोज 93 चल रहा है तो 90 तक ही बेच के निकल जाते हैं फटाफट। और ऐसे में आपको ऐसे लोगों को जिनको छोटे छोटे अमाउंट सेल करने हैं, अगर आप वो बाई कर लेते हैं तो आपका काम बन जाता है। अगर 100 USDT इन अ डे आप ले लेते हैं 3 रुपये के डिफरेंस से या 4 रुपये के, तो आराम से आपको यहाँ 400-500 रुपये पर डे के बन जाते हैं। अगर आप थोड़ा बढ़ाते हैं 200 रुपये या तीन सौ, तीन सौ डॉलर, तो आपको बड़े आराम से इन अ डे बन जाता है 1000 रुपये के आसपास। ये भी एक तरीका है जो दूसरा तरीका लोग यूज़ करते हैं और ये भी बहुत सक्सेसफुल है। इसके अलावा अगर हम लोग बात करें तो आप वजीरेक्स पे जाके देखेंगे तो अभी के टाइम पे वजीरेक्स पे प्राइस जो चल रहा है, आप सोचेंगे कि क्या मैं वहाँ से खरीद सकता हूँ, 89.55 का यहाँ चल रहा है। तो प्रॉब्लम क्या है, जब आप इसको खरीदेंगे वन परसेंट टी डी एस, जब भेजेंगे इसको कहीं भी पी टू पी पे सेल करने के लिए one percent T D S plus भेजने का जो विड्रॉल ट्रांजैक्शन फ़ी है जो ब्लॉकचेन का वो पंद्रह डॉलर के आसपास, तो ऐसे में आपको बचेगा कुछ भी नहीं यहाँ पे। हालांकि जब आप नेट टेलर वाला टेक्निक यूज़ करेंगे तो यहाँ पे भी टी डी एस वगैरह टैक्स वगैरह दे के भी हज़ार बारह सौ पंद्रह सौ बचने के बड़े आराम से चांसेस हैं। ये सिर्फ और सिर्फ जो बिजनेस करना चाहते हैं, ऐसा बिजनेस देखते हैं उन्हीं के लिए है, बिजनेस अकाउंट खोलते हैं और करते हैं उनके लिए ये वाला टेक्निक है। आप देख सकते हैं ये आपके लिए काम करता है या नहीं करता है। इसके अलावा एक और तरीका जो मैं बता रहा हूँ, बहुत से एक्सचेंज होते हैं जो कि इस टॉप हंड्रेड एक्सचेंज लिस्ट में आना चाहते हैं और वो as a product feature P to P भी ऑफर करते हैं और लोगों का अटेंशन ग्रैब करने के लिए डिस्काउंटेड रेट पे USDT वगैरह भेजते रहते हैं। कुकॉइन एक्सचेंज तो बहुत बार करता है और भी एक्सचेंज है, आप सर्च भी कर सकते हैं discounted rate USDT sale, discounted rate USDT sell, ऐसे में आपको दिख जाएंगे कोई ना कोई प्लेटफॉर्म जो करते रहते हैं। नहीं मिलता है अगर आपको तो आप क्रिप्टो मार्ट में चले आइए, हमारा ऑफिशियल टेलीग्राम है, यहाँ पे देख सकते हैं क्रिप्टो मार्ट इंडिया, बिना स्पेस दिए आपको सर्च करना है इसी वीडियो के। इसके अलावा आप चाहें तो जो भी यूट्यूबर्स वगैरह होते हैं, जो इन्फ्लुएंसर्स होते हैं, वो भी रेफरल कमीशन के रूप में बहुत बार USDT उनको मिलते रहता है, या फिर वो प्रमोशंस वगैरह के पैसे भी उनको USDT में मिलता है, उनको सेल करना है तो आप अगर चाहें तो बहुत सारे इन्फ्लुएंसर्स से भी कनेक्ट कर सकते हैं और उनके साथ भी USDT buy sell का डील कर सकते हैं, या फिर उनको बोल सकते हैं कि आप एक वेरीफाइड मर्चेंट है बिनांस पे या कोई भी टॉप टेन एक्सचेंज पे, आप चाहें तो अपने यूजर्स को मेरे खुद को रेकमेंड कर सकते हैं और USDT buy sell कर सकते हैं। बहुत से लोग हैं क्रिप्टो मार्ट में भी रीच आउट करते हैं और उनको इस चीज़ का हेल्प मिल जाता है। अगले वीडियो में अगर आपको चाहिए कि कौन सा वो एक्सचेंज है जो आपको दे सकता है डिस्काउंटेड रेट पे USDT या सर्विसेज वगैरह अच्छे हैं, तो वो अगले वीडियो में आने वाला है।